हेलो दोस्तों, Math Tutor में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि integration by parts method का कैसे यूज़ करते हैं integration करने के लिए। तो इस वीडियो लेक्चर में मैं डिस्कस करूंगा integration by parts formula क्या होता है और उसे हम कैसे यूज़ करेंगे integration करने के लिए। ठीक है, तो आइए सबसे पहले शुरुआत करते हैं। ये जानते हैं कि integration by parts method हम कब यूज़ करते हैं integration के लिए। ठीक है, तो मान लेते हैं मैं एक फंक्शन ले रहा हूँ u, जो क्या है एफ एक्स, और एक दूसरा फंक्शन ले रहा हूँ v जो है जी एक्स। ठीक है, और मुझे कहा जाता है कि आपको इंटीग्रेट करना है u into v d x, मतलब दो फंक्शन आपको गिवन होंगे, उन दोनों का प्रोडक्ट u into we का integration करने के लिए अगर कहता है तो आप यूज़ करेंगे integration by parts method का यूज़ करेंगे। इसके लिए एक फॉर्मूला आता है हमारे पास, मतलब अगर मुझे integration of u into v d x करना है तो फॉर्मूला क्या बनेगा वो देखते हैं। तो इसमें आप क्या करेंगे, सबसे पहले जो ये u और v दिया हुआ है इसमें से एक को फर्स्ट फंक्शन मानेंगे और दूसरे को सेकंड फंक्शन मानेंगे। अच्छा, एक प्रॉब्लम और आती है कि कुछ लोग पूछते हैं कि इसमें पहला फंक्शन किसको मानना है और दूसरा फंक्शन किसको मानना है। तो इसके लिए एक कंसेप्ट मैं आपको बताऊंगा। पहले हम फॉर्मूला याद करेंगे, उसके बाद मैं आपको कंसेप्ट बताऊंगा कि इसमें फर्स्ट फंक्शन किसको मानना है और सेकंड फंक्शन किसको मानना है। यहाँ पर मैं अभी u को फर्स्ट फंक्शन मान रहा हूँ, v को सेकंड फंक्शन मान रहा हूँ। तो इसका जो फॉर्मूला बनता है क्या बनता है, आप फर्स्ट फंक्शन, हम फर्स्ट फंक्शन को क्या करते हैं, लीव कर देते हैं, मतलब u लिखेंगे और सेकंड फंक्शन का integration मतलब integration of v d x, फिर माइनस साइन लगाएंगे और जो नेक्स्ट टर्म जो आएगी उसमें क्या करना है आपको, ये जो क्वांटिटी है मतलब u integration of v d x, इसका वापस integration करना है, लेकिन एक चेंज करना है। मतलब यहाँ पे जो u leave किया था हमने, इसका डिफ्रेंशिएशन करके फिर पूरे पार्ट को इंटीग्रेट करना। जैसे देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, पूरे पार्ट को इंटीग्रेट कर रहा हूँ, integration ऑफ u को डिफ्रेंशिएट करना है, मतलब एक होल एक ब्रैकेट यूज कर रहा हूँ यहाँ पे, मतलब d u upon d x into, अब वापस ये क्वांटिटी वैसे ही लिखनी है, मतलब integration of v d x और इसका होल integration करना है। जैसा मैंने आपको बताया कि इस पूरे का integration करना है, बस यहाँ u को डिफ्रेंशिएट करके, तो यहाँ मैंने u को डिफ्रेंशिएट किया और ये क्वांटिटी वैसी की वैसी लिखी है और पूरे का integration किया इस ब्रैकेट के बाहर होल, मतलब whole integration of whole quantity. ठीक है, तो ये हमारे पास फॉर्मूला आया और इस फॉर्मूले को हम बोलते हैं integration by parts formula. ठीक है, चलिए आगे करते हैं। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको u into we मतलब दो फंक्शन का प्रोडक्ट गिवन हो उसका integration करने के लिए कहता है, तो आप ये फॉर्मूला यूज करेंगे, उसमें फर्स्ट फंक्शन किसको मानेंगे और सेकंड फंक्शन किसको मानेंगे। ठीक है, तो इसके लिए जो कंसेप्ट मैं आपको बताऊंगा वो कंसेप्ट है आईलेट, मतलब I L E T E. तो आप इसको सिंपल लैंग्वेज में याद कर लीजिए कि आई लेट मतलब मैं लेट हो जाता हूँ हमेशा क्लास में, ठीक है। तो आई लेट। अब देखिए यहाँ पे हर लेटर का एक मीनिंग है, तो उस मीनिंग को देखते हैं। यहाँ जो आई है वो डिनोट करता है आपका इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री को। इनवर्स, शॉर्टकट में लिख रहा हूँ इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री को, जैसे sine inverse x, cos inverse x, इस तरह, ठीक है। और एल जो है आपका वो है, वो डिनोट करता है लॉगरिथमिक फंक्शन को, लॉगरिथमिक फंक्शन। लॉगरिथमिक फंक्शन कौन से, मतलब log x, log e x, इस तरह के फंक्शन, ठीक है। ए है आपका एल्जेब्रिक फंक्शन को डिनोट करेगा, एल्जेब्रिक फंक्शन, जैसे एक्स स्क्वायर हो गया आपका, एक्स क्यूब हो गया, एक्स की पावर फोर हो गया, इस तरह के फंक्शन एल्जेब्रिक फंक्शन कहलाते हैं, ठीक है। फिर टी आता है, टी डिनोट करता है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आप सब लोग जानते हो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन क्या होते हैं, साइन एक्स, कॉस एक्स, इस तरह के फंक्शन, ठीक है। फिर लास्ट में आता है ई। ई जो है आपका वो है exponential function, exponential function, clear है। और एक्सपोनेंशियल फंक्शन कौन से, जैसे ई की पावर एक्स है, ई की पावर एक्स, ई की पावर थ्री एक्स, इस तरह के फंक्शन क्या कहलाते हैं, एक्सपोनेंशियल फंक्शन कहलाते हैं, ठीक है। अब आपको ध्यान क्या रखना है, आप इस तरफ से चलेंगे और जो फंक्शन पहले आता है उसको आप फर्स्ट फंक्शन ले लेंगे और जो बाद में आता है उसको सेकंड लेंगे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल से समझते हैं, इससे आपको और अच्छी तरह समझ में आएगा। अगर मुझे गिवन है x ई की पावर x, ठीक है, तो आपको सबसे पहले फंक्शन पहचानना आना चाहिए कि इसमें कौन सा फंक्शन क्या है। तो ये x है मतलब एल्जेब्रिक फंक्शन है, और e की पावर x क्या है आपका, लॉगरिथमिक फंक्शन है L। तो आप देखिए यहाँ पे a और L आ रहा है और आईलेट में आप देखें कि a और L में पहले कौन आता है, तो देखा जाए तो L पहले आता है, मतलब सॉरी ये e की पावर x लॉगरिथमिक फंक्शन नहीं है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, ठीक है। तो देखिए a और e में पहले कौन आता है, a पहले आता है और e बाद में आता है। इसका मतलब आपको a को फर्स्ट फंक्शन मानना है, एल्जेब्रिक फंक्शन आपका हो गया फर्स्ट फंक्शन और एक्सपोनेंशियल हो गया आपका सेकंड फंक्शन। फर्स्ट बोले तो u और सेकंड फंक्शन बोले तो v, ठीक है। इसी तरह एक और एग्जांपल देखते हैं। अगर मुझे गिवन है e की power x sine inverse x, ठीक है, अब देखते हैं e की पावर x आपका हो गया एक्सपोनेंशियल फंक्शन और साइन इनवर्स हो गया आपका इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। क्लियर है? अब देखिए इसमें e और i आ रहा है। अब आईलेट में देखते हैं पहले कौन आता है, i, और e बाद में आता है। तो i पहले आता है इसलिए इसको क्या मानेंगे, फर्स्ट फंक्शन मानेंगे। ठीक है, और e की पावर x को सेकंड फंक्शन। फर्स्ट फंक्शन बोले तो u और सेकंड फंक्शन बोले तो v। तो इस तरह और बाकी फंक्शन को भी आप चेक कर सकते हैं कि कौन, मतलब किसको आपको फर्स्ट फंक्शन लेना है, किसको सेकंड फंक्शन लेना है। चलिए एक एग्जांपल करते हैं और इसको और अच्छी तरह समझते हैं। ठीक है, चलिए तो एक क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ आपको सॉल्व करने के लिए, या हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। मुझे integration करना है x sine x d x का। ठीक है, तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सॉल्व, इसको मान लेता हूँ let i equals to integration of x sine x d x. तो आपको जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है, आप सिंपल सा फॉर्मूला यूज करेंगे। कैसे, यहाँ u और v दिया हुआ है तो आपको एक को u मानना है, एक को v मानना है। U मतलब एक को फर्स्ट फंक्शन मानना है और v मतलब दूसरे को सेकंड फंक्शन। तो आप कैसे मानेंगे तो वो आप मैं बता चुका हूँ आपको, आईलेट का यूज करेंगे। चलिए पहचानते हैं। X आपका हो गया एल्जेब्रिक फंक्शन, साइन एक्स हो गया ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। अब a और t, तो आईलेट में देखिए पहले कौन आता है, तो a t बाद में आता है और a पहले आता है, मतलब a को आपको लेना फर्स्ट फंक्शन, फर्स्ट फंक्शन ले लिया हमने इसको, और t को मतलब ट्रिग्नोमेट्रिक साइन एक्स को लेना सेकंड फंक्शन। ठीक है, फर्स्ट फंक्शन मतलब u और सेकंड फंक्शन मतलब v। ठीक है, और चलिए सॉल्व करते हैं इसको। तो integration by parts फॉर्मूले के अकॉर्डिंग क्या आना चाहिए आंसर हमारा, u को लीव करना है, मतलब x लिखा, integration of v d x, integration of v, v मतलब sine x d x minus sign whole, मतलब एक integration ब्रैकेट। अब d u upon d x मतलब u का डिफ्रेंशिएशन करना है, तो u कौन है यहाँ पे, x, x का डिफ्रेंशिएशन किया तो वन आया, into integration of v d x, तो integration of v d x मतलब v की वैल्यू क्या है, sine x d x bracket close d x. ठीक है, तो हमने फॉर्मूला अप्लाई किया, कौन सा formula, integration by parts formula. ठीक है, अब आपको इसको सिर्फ सिंप्लीफाई करना है, सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो क्या आएगा, x integration of sine x आपको पता है क्या होता है, क्या है, minus cos x minus sign integration. अब इसको सॉल्व कर लीजिए, तो यहाँ one into integration of sine x क्या बनेगा, माइनस कॉस एक्स, और माइनस साइन बाहर आएगा तो यहाँ क्या बन जाएगा, plus integration of cos x, और ब्रैकेट के बाद बाहर एक डी एक्स है उसको लिखा डी एक्स। ठीक है, आगे सॉल्व करते हैं। तो ये x into minus cos x बनेगा माइनस एक्स कॉस एक्स और कॉस एक्स का integration होगा plus sine x, plus sine x. और इंटीग्रेट होने के बाद लास्ट में हम एक कांस्टेंट लिखते हैं सी, ये कांस्टेंट को डिनोट करता है। सी मतलब कोई कांस्टेंट वैल्यू, उसकी वैल्यू हमें नहीं पता है तो हम क्या लगाते हैं सी, ठीक है। तो आई की वैल्यू आ गई हमारे पास minus x cos x plus sine x plus c, और आई आपका क्या था, integration of x sine x d x equals to minus x cos x plus sine x plus c. तो ये आपके पास फाइनल आंसर आया। मतलब कभी भी आपको अगर दो फंक्शन गिवन है किस फॉर्म में, प्रोडक्ट फॉर्म में, तो आप क्या लगाएंगे, integration by parts formula use करेंगे। और जैसा मैंने आपको बताया यहाँ पे उसी तरह आप कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो से रिलेटेड आपको अगर कोई परेशानी आती है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इसे Like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस तरह के वीडियो और पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।